सनी दियोल अपने बेटी करन दियोल को इंडस्ट्री में लॉंच करने की लंबे समय से प्लानिंग कर रहे थे अब करन फिल्म पल पल दिल के पास से अपने फिल्मी करियर के शुरुबात करने वाले हैं जो सनी ने अपने पिता धर्मेंद के फिल्म ब्लैकमेल के गाने के नाम पर रखी है। वैसे तो सनी चाहते थे कि उनके बेटी का डेब्यू अभिनित्री अम्रिता सिह के बेटी सारा अली खान के साथ हो। लेकिन ऐसा नहीं हो सका। सनी दियोल के एक करीबी सूत्र कहते हैं कि सनी दियोल और अम्रिता सिह के शुरुवात साथ में बेटाब फिल्म से हुई थी। इसलिए सनी चाहते थे कि उनके बच्चे भी साथ ही अपना करियर एक ही फिल्म से शुरू करें। सनी ने सोचा नहीं था कि अमृता इस बात के लिए शायद ही राजी हो, अमृता इसे लेकर उच्सुक नहीं थी, इसलिए सनी ने बात आगे नहीं बढ़ाई, अमृता सिह चाहती थी कि सारा को करन जोहर द्वारा लॉंच किया जाए लेकिन ऐसा नहीं हो पाया, और अब सारा अभिशे कपूर की केदारनाथ में सुशान्त सिह राजपूर्थ के साथ पहली बार नज़र आएंगी